कुंडली का सिक्स्थ हाउस अभी डिस्कस हो रहा है, कुंडली का छठा हाउस। तो सिक्स्थ हाउस से बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं, उसमें फ़िलहाल रोग या डिसीज़ के बारे में डिस्कशन चल रहा है। तो डिसीज़ से रिलेटेड जो सब्जेक्ट है मेडिकल Astrology, तो उससे रिलेटेड चीज़ें आपको बता रहे हैं। उसी कंटिन्यूशन में आज जो टॉपिक है वो बारह राशियाँ, काल पुरुष की बारह राशियाँ होती हैं, एक से बारह नंबर की राशियाँ, और बारह हाउसेज होते हैं जो ब्रह्मांड को बारह हाउसेज में डिवाइड किया गया। तो बारह राशियाँ और बारह भाव, इनके ऊपर अगर ये पाप प्रभाव हो, ये कुंडली में निर्बल हो जाएं, वीक हो जाएं, इनमें ये अगर बैडली प्लेस्ड हो, यानी तीन छः आठ बारह में बैठ जाएं, या अपनी नीच राशि शत्रु राशि में बैठ जाएं, उन पे पाप ग्रहों की युति दृष्टि वगैरह हो जाए, तो ऐसे केस में ये बहुत वीक हो जाते हैं। और फिर वो जिन शरीर के जिन पार्ट्स को रिप्रेजेंट करती हैं ये बारह राशियाँ या बारह भाव, तो उनसे रिलेटेड फिर बीमारियाँ व्यक्ति को होती हैं, उनसे उन्हीं से रिलेटेड बीमारियाँ होती हैं। और जिस नंबर की राशि काल पुरुष की है उसी नंबर का भाव वो सेम बॉडी के पार्ट्स को रिप्रेजेंट करते हैं। यानी जिस नंबर की राशि है और उसी नंबर का अगर भाव है तो वो बॉडी के सेम पार्ट्स में वो प्रॉब्लम होगी या बीमारी आएगी, राइट। तो वो क्या-क्या बीमारियां हो सकती हैं, इससे रिलेटेड टॉपिक पे डिस्कस करते हैं आज। तो पहली नंबर जो राशि है वो मेष राशि है। देखिए मेष राशि ये फर्स्ट राशि है, तो मेष राशि या फर्स्ट हाउस, कुंडली का जो पहला हाउस है यानी लग्न, उस पर अगर पाप प्रभाव हो, ये दोनों वीक हो जाएं या इनमें से कोई एक वीक हो जाए और ये पाप प्रभाव में हो, पाप ग्रह की युति दृष्टि वगैरह हो जाए, जैसे आपको बताया ये किसी तरह से वीक हो जाए, तो ये जिन पार्ट्स को रिप्रेजेंट करते हैं, किसको रिप्रेजेंट करते हैं, ये हेड को रिप्रेजेंट करते हैं, सिर को, ब्रेन को और फोरहेड, फोरहेड को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इससे रिलेटेड बीमारियां होंगी व्यक्ति में। तो इसमें क्या बीमारी होगी अगर ये वीक होते हैं, तो इसमें सिर, सिर में चोट लग जाए, कोई एक्सीडेंट हो जाए, सिर में चोट लग जाए, या सिर में कोई रोग हो जाए, या उसके कई बार आपने देखा होगा कि बहुत कम उम्र में ही लोगों के बाल सफ़ेद होने लगते हैं, या बाल गिर जाते हैं, गंजापन होता है, या डैंड्रफ, डैंड्रफ जो हो जाता है सिर में। इसके अलावा सिर की स्किन में कोई, स्काल्प में कोई इन्फेक्शन हो जाए, तो इस तरह से सिर से रिलेटेड ये बहुत से लोगों को देखा होगा कि हमेशा उनके सर में दर्द बना रहता है, सिर दर्द है या माइग्रेन का अटैक होता है, तो उससे रिलेटेड ये अगर ये वीक है तब ये होगा। इंसोम्निया यानी नींद ना आना, बहुत से व्यक्तियों को नींद ठीक से नहीं आती है, तो इंसोम्निया जो है वो ऐसी बीमारी भी ये फर्स्ट हाउस या मेष राशि के वीक होने से होता है। इसके अलावा पागलपन है या वो एक भ्रम यानी कन्फ्यूजन की स्टेज है, या हमेशा कन्फ्यूजन बना रहता है ऐसे व्यक्ति को, और एंग्जाइटी, टेंशन इस तरह की प्रॉब्लम है, या मेमोरी लॉस या उसको फिट्स आते हैं, तो ऐसी चीज़ें भी फर्स्ट हाउस या मेष राशि के वीक होने से होती है। इसके अलावा ब्रेन के अंदर एक वो पिट्यूटरी ग्लैंड है, तो पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलेटेड जो है वो एक प्रॉब्लम होती है, इसमें इसकी बीमारी हो सकती है, या ब्रेन में मेनिंजाइटिस, ब्रेन ट्यूमर, ऐसी बीमारियां भी हो सकती हैं। तो मेष राशि या फर्स्ट हाउस ये सिर, माथा और सिर के बाल इनको रिप्रेजेंट करते हैं, ये ब्रेन को रिप्रेजेंट करते हैं। उनसे रिलेटेड क्या क्या बीमारी हो सकती है ये बताया आपको, अगर वीक होंगे तब। तो अब सेकंड राशि देखते हैं, वृख राशि देखिए, तो यानी टाउरस राशि और या सेकंड हाउस कुंडली का, तो इनके ऊपर अगर पाप प्रभाव हो, ये कुंडली में बहुत निर्बल हो, पाप ग्रह की युति दृष्टि वगैरह हो, <clears throat> तो ऐसे केस में ये वृख राशि या सेकंड हाउस ये डील करता है। देखिए आइज़ को, आइज़ को डील करता है, नाक को रिप्रेजेंट करता है, माउथ है, माउथ के अंदर दांत हैं, जीभ है, इसके अलावा ये जो चेहरा है इसको रिप्रेजेंट करेगा, और इसके अलावा जबड़ा, जबड़ा जो है उसको रिप्रेजेंट करता है। तो इन सब चीज़ों से, इसके अलावा वाणी, बोलने, बोलना जो है इंसान का, उसको भी रिप्रेजेंट करता है। तो ये इन सब सारी चीज़ों से रिलेटेड बीमारी हो सकती है अगर ये वृख राशि या सेकंड हाउस पर अगर पाप प्रभाव है। अब क्या क्या बीमारियां होंगी, तो ये आइज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी इंसान का विजन ही कम कमज़ोर हो जाए, आँख कमज़ोर हो जाए, तो उसको फिर वो चश्मा लगाना पड़ेगा। या फिर उसको आपने सुना होगा कि ये कैटरेक्ट, ये जो थोड़ा सा लेट एज में डेवलप होता है, फिर लोग कैटरेक्ट का ऑपरेशन कराना पड़ता है, तो ऐसी चीज़ें हैं। या नाइट ब्लाइंडनेस ज़्यादातर बच्चों में होती है, जो रतौंधी जिसको कहते हैं, तो ये इस तरह की प्रॉब्लम हो। या फिर बहुत से लोग जो है अंधापन एक होता है, ब्लाइंडनेस, तो एक तो ब्लड बॉर्न हो, मतलब वो ये जन्मजात होता है, या फिर बाद में किसी वजह से उसको जो है वो अंधापन हो सकता है। तो ये आई से रिलेटेड ये प्रॉब्लम हो सकती है। नाक से देखिए तो नाक में कोई इन्फेक्शन हो जाए जिसको राइनाइटिस कहते हैं, या एलर्जी हो जाती है, बहुत से लोगों को आपने देखा होगा कंटिन्यूअस छींक आती रहती है, तो वो एलर्जिक राइनाइटिस है। या नाक के अंदर की एक हड्डी है सेंटर में, तो वो सेप्टम अगर टेढ़ा हो जाता है तो डेविएटेड नेज़ल सेप्टम डीएनएस कहते हैं, तो इसकी वजह से प्रॉब्लम होती है। बहुत से लोगों को आपने देखा होगा कि वो उनको स्मेल ही नहीं आती, वो कोई स्मेल आती ही नहीं, तो उसको एनोस्मिया कहा जाता है। तो ये भी एक बीमारी है एनोस्मिया होना। या आपने देखा होगा कि लोगों को ये जो यहाँ पर देखिए नाक के आसपास या, या आइज़ के ऊपर यहाँ पर साइनसेस होते हैं, साइनस, तो उसमें हवा भरी होती है, तो वो साइनसेस जो है उसमें अगर इन्फेक्शन हो जाए तो साइनोसाइटिस ऐसा रोग होता है। इसके अलावा दांतों में प्रॉब्लम, दांत टूटना, दांत में कीड़ा लग जाना यानी कैरीज या पायरिया हो जाना, और बहुत से लोगों का होंठ जो है फटता है, बहुत ज़्यादा होंठ फटने लगता है, तो होंठ फटना या मुंह पूरा खुल नहीं पाता तो उसको लॉकजा कहा जाता है, लॉकजा हो जाना, राइट। या उसकी वाणी में कोई दोष होना, वो तुतला के बोले, हकला के बोले, या गूंगापन, वो बोल ही नहीं पाते। तो ये सारी प्रॉब्लम जो है, सारी बीमारियाँ, ये अगर वृख राशि या सेकंड हाउस कुंडली का सेकंड का लॉर्ड, इन पे अगर पाप प्रभाव होगा, ये वीक होंगे कुंडली में, तब ये इस तरह की प्रॉब्लम ऐसी होगी।
राइट। अब ये थर्ड राशि देखते हैं, मिथुन राशि या जेमिनी राशि, और इनके लॉर्ड हैं बुध, और इसके अलावा जो है वो थर्ड हाउस, कुंडली का थर्ड हाउस। तो मिथुन राशि, इनका लॉर्ड बुध, और इसके अलावा थर्ड हाउस पे अगर पाप प्रभाव हो, ये बिल्कुल निर्बल हो, पाप ग्रहों की युति दृष्टि वगैरह हो, ये किसी तरह से वीक है कुंडली में, पाप प्रभाव है, तब ऐसे केस में अब ये मिथुन या थर्ड हाउस किसको रिप्रेजेंट करता है, ये देखिए व्यक्ति के कान को रिप्रेजेंट करते हैं। तो कान में कोई इन्फेक्शन हो जाए तो कान में अगर कान के पर्दे में आपने देखा होगा कई बार लोग बोलते हैं छेद हो गया, तो पर्दे में छेद हो जाना यानी टिम्पेनिक मेम्ब्रेन जो होती है उसमें छेद हो जाता है, उससे कान में इन्फेक्शन होता है, कान बह सकता है यानी मवाद निकलता है, तो उसको ओटाइटिस मीडिया कहते हैं। या कान में वो फंगस इन्फेक्शन हो जाए तो ऑटोमाइकोसिस होती है, या कान में दर्द अक्सर बहुत तेज़ होता है उसको ओटेल्जिया कहते हैं। इस तरह की बीमारियां होती हैं। या फंगस इन्फेक्शन ऑटोमाइकोसिस होती है। या कान में आपने देखा होगा बच्चे लोग कई बार चौक का टुकड़ा या दाल चावल इस तरह की चीज़ें जो अक्सर डाल लेते हैं, या कोई लोहे का छर्रा वगैरह डालते हैं, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकती है और वो कान में जाके सड़ता है, या कान में कोई कीड़ा चला जाए तो वो जाके सड़ेगा अंदर, उससे कान के अंदर इन्फेक्शन होगा, कान बहेगा। फिलहाल कान से रिलेटेड जो भी बीमारियां हैं वो मिथुन राशि या थर्ड हाउस पे जब या उसके लॉर्ड बुध पे जब पाप प्रभाव होगा तब इस तरह की प्रॉब्लम होगी। इसके अलावा देखिए गर्दन को रिप्रेजेंट करती है मिथुन राशि, तो गर्दन है, गला है, और इसके अलावा जो है वो थायराइड ग्लैंड है, इनसे रिलेटेड चीज़ें हैं। तो गर्दन में कई बार आपने देखा होगा गर्दन लोगों की अकड़ जाती है, गर्दन घूम ही नहीं पा रही है, वो रात में सोते सोते गर्दन अकड़ गई, उसको टॉर्टिकॉलिस कहते हैं। या पीछे जो सर्वाइकल वर्टिब्रा है, वर्टिब्रल कॉलम में वर्टिब्री की का बीच का गैप कम हो गया, उसकी वजह से नर्व प्रेस होती है, तो उसकी वजह से उसको सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस कहते हैं। तो आगे गर्दन झुकाने में बहुत तकलीफ़ होती है, या फिर उसको चक्कर आता है ऐसे पेशेंट को। या थायराइड से रिलेटेड, थायराइड यहीं पे होता है देखिए गले में सामने, तो ये इसको हाइपर थायराइडिज्म या हाइपोथायराइडिज्म या थायरोटॉक्सिकोसिस, बहुत सारी बीमारियां हैं। या वो सांस की नली है देखिए यहीं पर, तो सांस की नली अगर सिकुड़ जाती है तो वो उसको वो अस्थमा डेवलप होता है, यानी व्यक्ति को सांस लेने में बाहर निकालने में बहुत तकलीफ़ होती है, क्योंकि वो स्पेस जो है वो ट्यूब उसकी नैरो हो गई, पतली हो गई। तो इस तरह की प्रॉब्लम जो है अगर ये, इसके अलावा देखिए ये मिथुन राशि, ये शोल्डर, व्यक्ति का शोल्डर है, उसकी आर्म है, तो यहाँ शोल्डर डिस्प्लेसमेंट कई बार होता है, शोल्डर डिस्प्लेस हो गया या वो फ्रैक्चर हो गया, या यहाँ बोन्स हैं आर्म में, तो इन इनमें अगर फ्रैक्चर हो जाए, कोई बीमारी हो जाए, तो इसको ये सारी चीज़ें मिथुन राशि या मिथुन राशि का लॉर्ड बुध या थर्ड हाउस पे अगर पाप प्रभाव होगा, ये वीक होंगे, तब इस तरह की प्रॉब्लम होगी, राइट। अब फोर्थ नंबर पे आते हैं। देखिए फोर्थ नंबर राशि कर्क राशि यानी कैंसर राशि, इसके लॉर्ड क्या है, चंद्रमा है <clears throat> और इसके अलावा कुंडली का फोर्थ हाउस, तो अगर ये कुंडली में वीक हो जाए या इन पे पाप प्रभाव आ जाए किसी तरह से, तब इनसे रिलेटेड, अब ये कर्क राशि या फोर्थ हाउस ये चेस्ट को रिप्रेजेंट करता है। देखिए तो चेस्ट में कोई इन्फेक्शन हो जाए या जो लेडीज़ हैं उनमें ब्रेस्ट में आप में देखा होगा प्रॉब्लम होती है, कई बार कोई ट्यूमर हो जाता है या कैंसर डेवलप होता है, बहुत कॉमन है। तो ये इस तरह की प्रॉब्लम, या चेस्ट के अंदर यहाँ लंग्स हैं, दो लंग्स हैं, तो लंग्स में कोई इन्फेक्शन, न्यूमोनिया है, ट्यूबरक्लोसिस है, या लंग्स के ऊपर की कवरिंग जो प्लूरा जिसको कहते हैं, तो उसमें इन्फेक्शन हो जाए, प्लूरसी हो गया या पानी भर जाता है तो उसको प्लूरसी कहते हैं। इम्फाइजिमा, इम्फाइजिमा एक रोग होता है, तो ये चेस्ट में हो सकता है, या हार्ट को भी डील करता है फोर्थ हाउस, तो हार्ट अटैक है या हार्ट से रिलेटेड कोई बीमारी, हाई ब्लड प्रेशर वगैरह, या फोर्थ हाउस जो है वो और कर्क राशि ये व्यक्ति की मन है, उसकी फीलिंग्स उनको रिप्रेजेंट करता है। तो ये ये जो है इसमें एक पागलपन का दौरा जैसे पड़े या एंग्जाइटी, टेंशन, डिप्रेशन, इस तरह की चीज़ें जो है यहाँ अगर कर्क राशि या फोर्थ हाउस पे अगर पाप प्रभाव होगा तब होगा, राइट। अब फिफ्थ राशि पे आते हैं। देखिए पांचवी राशि सिंह राशि, या इनके लॉर्ड हैं सूर्य, और इसके अलावा फिफ्थ हाउस कुंडली का, तो फिफ्थ हाउस जो है डील करता है एब्डोमेन को, एब्डोमेन को डील करता है। तो एब्डोमेन में फिर जो कोई प्रॉब्लम होगी अगर इन पे पाप प्रभाव है या बहुत वीक है तो क्या होगा, डायरिया, डिसेंट्री या पेट में दर्द होना, पेप्टिक अल्सर होना, पेप्टिक अल्सर है। इसके अलावा गॉल ब्लैडर, गॉल ब्लैडर यहीं पर लिवर के बगल में है, तो गॉल ब्लैडर में इन्फेक्शन हो जाए या उसमें कोई स्टोन हो जाए, कॉलीसिस्टाइटिस या कॉलीलिथियासिस का मतलब उसमें स्टोन हो जाए। और इसके अलावा लिवर जो है, ये लिवर की साइज़ कभी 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 बढ़ जाती है, उसको हिपेटोमेगाली कहते हैं। और या सिरोसिस ऑफ लिवर आपने सुना होगा, सिरोसिस ऑफ लिवर जो शराब ज़्यादा पीते हैं उनमें सिरोसिस ऑफ लिवर का चांस ज़्यादा होता है। इसके अलावा लिवर में प्रॉब्लम होने से, इन्फेक्शन होने से जॉन्डिस, पीलिया का रोग होता है। और छोटे बच्चों में पेट में कीड़े पड़ जाते हैं जिसको वर्म्स कहते हैं, वर्म्स एब्डोमेन में होते हैं, वो लेट्रिन के साथ में निकलते हैं छोटे छोटे कीड़े या केचुआ, राइट। तो इस तरह की प्रॉब्लम जो है ये ये सिंह राशि या इनके लॉर्ड सूर्य या कुंडली का फिफ्थ हाउस अगर ये वीक है कुंडली में, उनमें पाप प्रभाव है और जब उनकी दशा अंतर्दशा आएगी तब इस तरह की प्रॉब्लम होगी, राइट। अब ये सिक्स्थ राशि पे आते हैं, कन्या राशि, विरगो राशि। तो विरगो राशि या इनके लॉर्ड बुध और इसके अलावा कुंडली का सिक्स्थ हाउस, तो ये किन किन चीज़ों को, ये पेट, ये भी पेट को रिप्रेजेंट करते हैं। अम्बिलाइकस के नीचे का पेट आया, इसमें लार्ज इंटेस्टीन आता है। लार्ज इंटेस्टीन में कोई इन्फेक्शन हो जाए, उसमें लार्ज इंटेस्टीन में जो है वो आंतें कई बार उलझ जाती हैं आपस में, तो फिर वो ऑपरेशन करके उसको ठीक किया जाता है। या फिर अपेंडिसाइटिस आपने सुना होगा, अपेंडिसाइटिस का दर्द होता है तब उसके लिए ऑपरेशन करना पड़ता है ज़्यादातर। या हर्निया हर्निया जो है वो हो जाता है। या ये फिफ्थ सिक्स्थ हाउस जो है और या सिक्स्थ राशि ये किडनी को भी, गुर्दे को डील करता है। तो गुर्दे में कोई इन्फेक्शन हो जाए, नेफ्राइटिस, या उसमें स्टोन बन जाए किडनी में, <clears throat> और या कई बार गुर्दे में या किडनी में सूजन आ जाती है तो हाइड्रोनेफ्रोसिस उसको कहते हैं। या पीछे का बैक साइड जो है उसमें कमर में कई बार दर्द बहुत तेज़ होता है तो कमर में दर्द होना, या वर्टिब्रल कॉलम पीछे है, वर्टिब्री है, वर्टिब्रल कॉलम है, उसके बीच में स्पाइनल कॉर्ड है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम आ जाए। स्लिप्ड डिस्क, स्लिप डिस्क आपने सुना होगा, डिस्क स्लिप कर जाती है अचानक कोई वजन उठाने से या वेट उठाने से या ज़्यादा कसरत करने से वो डिस्क जो है आपस में स्लिप कर जाती है, स्लिप डिस्क। इसके अलावा सिक्स्थ हाउस या कन्या राशि जो है ये ये डायबिटीज़ को भी डील करते हैं, <clears throat> मधुमेह जिसको कहते हैं, डायबिटीज़ को डील करते हैं। इसके अलावा एक्सीडेंट्स, जो एक्सीडेंट्स में चोट लगना, घाव हो जाना, या लड़ाई झगड़े में कोई शरीर के किसी पार्ट में फ्रैक्चर हो जाए, कुछ प्रॉब्लम हो, इस तरह की चीज़ें, रक्त बहना, जो खून का बहना, या ऑपरेशंस होना, ये सारी चीज़ें जो है सिर्फ कन्या राशि, इनका लॉर्ड बुध और इसके अलावा कुंडली का सिक्स्थ हाउस अगर ये वीक है, इनमें पाप प्रभाव है, तब इस तरह की प्रॉब्लम्स होंगी फिर, राइट। अब आते हैं तुला राशि पे। तुला या लिब्रा राशि सेवेंथ नंबर की राशि और कुंडली का सेवेंथ हाउस, तो ये दोनों एक ही चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं। किसको रिप्रेजेंट करेंगे? तो ये जो किडनी के नीचे यूरेटर आ रहा है, यूरेटर दोनों साइड के यूरेटर यहाँ यूरिनरी ब्लैडर में खुलते हैं, तो यूरेटर में स्टोन कई बार हो जाए या इन्फेक्शन हो जाता है यूरेटर में, या गॉल इसमें यूरिनरी ब्लैडर में स्टोन हो जाए या उसमें कोई ट्यूमर हो जाए, इन्फेक्शन हो जाए, ये ये सारी प्रॉब्लम है। प्रोस्टेट ग्लैंड, जब एज बढ़ती है लोगों की, बुढ़े लोगों में आपने सुना होगा कि प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ गई, पेशाब रुक जाता है उससे, पेशाब करने में दिक्कत होती है, या रात के समय कई कई बार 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 उठना पड़ता है पेशाब करने के लिए, वो जब तक गए बाथरूम में तब तक पेशाब हो गई, तो ये इस तरह की प्रॉब्लम प्रोस्टेट ग्लैंड के बढ़ने से होता है। तो वो उसके उसमें ट्यूमर हो जाए, बढ़ जाए साइज़ में, कैंसर हो जाए, इस तरह की प्रॉब्लम होती है, राइट। या अचानक बैक एक, उसमें भी वही स्लिप डिस्क वगैरह होने का चांस रहता है ये तुला राशि में, या इसमें जो सेवेंथ हाउस है कुंडली का, अगर ये वीक है या इन पे पाप प्रभाव है तब। अब ये कुंडली का वृश्चिक राशि देखते हैं। वृश्चिक एर्थ नंबर की राशि यानी स्कॉर्पियो, इनके लॉर्ड होते हैं मंगल, और इसके अलावा एर्थ नंबर का हाउस कुंडली का। तो वृश्चिक राशि, मंगल और एर्थ नंबर के हाउस अगर ये वीक हैं कुंडली में, इनमें पाप प्रभाव है इनके ऊपर, तो ये ऐसे केस में ये जिन बॉडी के पार्ट्स को रिप्रेजेंट करेंगे उसमें रोग होगा। तो ये किन किन पार्ट्स को रिप्रेजेंट करते हैं? ये यहाँ पर जेनाइटल ऑर्गन्स को रिप्रेजेंट करते हैं, गुप्त जो ऑर्गन्स हैं, यानी व्यक्ति को फिर हाइड्रोसील या fissure in ano, piles piles का रोग सुना होगा आपने, बवासीर होता है, या लेडीज़ में मेंसेस की प्रॉब्लम, या उसमें प्रमेह एक रोग होता है, प्रमेह होता है, या उनका जो वेजाइना सर्विक्स है तो सर्विसाइटिस यानी सर्विक्स में इन्फेक्शन, वेजाइनाइटिस वेजाइना में इन्फेक्शन, या कैंसर, ये भी एक कॉमन चीज़ है। तो ये लेडीज़ में इस तरह की प्रॉब्लम होती है, राइट। तो ये एट्थ हाउस से इन सब चीज़ों को, या वृश्चिक राशि अगर वीक है तभी इस तरह की प्रॉब्लम होती है। अब इसके बाद नाइन्थ नंबर राशि आते हैं, तो नाइन्थ नंबर मतलब सेजिटेरियस, धनु राशि। तो धनु राशि के स्वामी क्या हैं? ये बृहस्पति हैं। तो ये देखिए, ये इस पार्ट को, थाइस को रिप्रेजेंट करती है धनु। तो धनु राशि जो है ये यहाँ पर ये इसको सेजिटेरियस जो है ये थाइस को रिप्रेजेंट करती हैं। तो धनु राशि या इनके लॉर्ड बृहस्पति और कुंडली का जो नाइन्थ हाउस है, तो ये अगर कुंडली में वीक हैं या इनके ऊपर पाप प्रभाव बहुत ज़्यादा है, तब इस केस में जब इनकी दशा अंतर्दशा आएगी तब इस तरह की प्रॉब्लम होगी। तो ये जिन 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 चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये थाइस को देखिए रिप्रेजेंट कर रहे हैं, राइट। तो थाइस में क्या होगा, थाइस में यहाँ पर एक बोन होती है, इसको फीमर बोन कहा जाता है। तो फीमर में फ्रैक्चर हो सकता है। इसके अलावा वो जो कूल्हे की हड्डी है, आपने देखा होगा बुढ़े लोग अगर बाथरूम वगैरह में अगर अचानक स्लिप कर गए तो कहा जाता है कूल्हे की हड्डी टूट गई, तो यानी पेल्विक बोन होती है, पेल्विक बोन जो है यहाँ पर उसमें फ्रैक्चर होता है। तो ये थाइस की बोन है यानी फीमर, और पेल्विक बोन इसमें फ्रैक्चर हो सकता है या इसमें कोई प्रॉब्लम हो जाए। या शियाटिका, आपने सुना होगा वर्ड, शियाटिक नर्व होती है यहाँ पीछे की तरफ, तो शियाटिक नर्व किसी वजह से अगर प्रेस हो रही है तो वो शियाटिका का पूरे पैर में बहुत तेज़ दर्द होता है, तो उसको शियाटिका कहा जाता है। तो ये सब नाइन्थ हाउस से डील होता है, यानी धनु राशि, धनु राशि के लॉर्ड बृहस्पति और कुंडली का नाइन्थ हाउस अगर ये वीक है और इनमें पाप प्रभाव है तब इस तरह की प्रॉब्लम होगी, राइट। अब ये टेंथ हाउस देखते हैं, मकर राशि। देखिए मकर राशि घुटने को रिप्रेजेंट करता है, नी जॉइंट को। तो मकर राशि यानी कैप्रिकॉर्न टेंथ नंबर की राशि, इनके स्वामी क्या हुए, शनि हो गए और टेंथ नंबर का हाउस हो गया। तो इन पे अगर पाप प्रभाव है, ये वीक है कुंडली में, तो जब शनि की दशा आए या वो, वो जब दशा अंतर्दशा आएगी तब ऐसे केस में फिर ये प्रॉब्लम नी जॉइंट से रिलेटेड होगी। क्या होगा कि नी जॉइंट्स में अचानक दर्द हो, होना यानी आर्थ्रेल्जिया, उसको कहते हैं दर्द होना आर्थ्रेल्जिया, या इन्फेक्शन हो जाए आर्थराइटिस, या घुटने में सूजन हो जाए, या यहाँ फ्रैक्चर हो जाए, या इसके ऊपर नी कैप सामने की तरफ बोन होती है उसको पटेला बोन कहते हैं, तो पटेला में फ्रैक्चर हो सकता है। तो ऐसी प्रॉब्लम्स जो हैं ये सब टेंथ हाउस के वीक होने से या टेंथ राशि या उनके लॉर्ड के वीक होने की वजह से होता है।
राइट। अब आते हैं एलेवेंथ राशि। देखिए एलेवेंथ यानी कुंभ राशि ये है, तो ये घुटने से लेके एड़ी तक का जो पार्ट है, नी जॉइंट से एंकल जॉइंट तक के बीच का जो पार्ट है, ये कुंभ राशि हुआ। तो कुंभ राशि जो है इसमें दो बोन्स होती हैं, टीबिया और फिबुला। तो टीबिया फिबुला में फ्रैक्चर हो सकता है, बहुत कॉमन है, हो जाता है अक्सर एक्सीडेंट में या किसी वजह से चोट लगने से, तो ये फ्रैक्चर हो सकता है। इसके अलावा ये पीछे की तरफ, ये व्यक्ति के पीछे की तरफ पैर में काफ मसल्स पिंडलियाँ होती हैं, उसमें कोई चोट लग जाए, इन्फेक्शन हो जाए, सूजन आ जाए, ट्यूमर हो जाए, बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती हैं। तो ये इससे रिलेटेड जो है वो प्रॉब्लम होगी अगर ये कुंभ राशि यानी कुंभ एक्वेरियस राशि, एक्वेरियस का लॉर्ड शनि, और इसके अलावा अगर वो एलेवेंथ नंबर का हाउस पीड़ित है कुंडली में, वो वीक है, उस पर पाप ग्रहों की युति दृष्टि है, राइट। अब ये मीन राशि देखते हैं जो ट्वेल्थ नंबर की राशि पिशीज राशि। तो पिशीज राशि जो है ये फुट को रिप्रेजेंट करता है, एंकल जॉइंट और यहाँ ये फिंगर्स तक। तो एंकल जॉइंट और फिंगर्स, ये जो फुट है, चरण है, पैर है, फुट है, इसको रिप्रेजेंट करता है मीन राशि। तो ये मीन राशि, इनके लॉर्ड क्या हुए, बृहस्पति हो गए, और कुंडली का जो ट्वेल्थ हाउस है, तो अगर ये वीक हैं, इन पे पाप प्रभाव है, तो ऐसे केस में एड़ी, आपने देखा होगा एड़ी अक्सर मुड़ जाती है, चलते चलते मुड़ गया, या सीढ़ियाँ उतरते समय एड़ी मुड़ गई, उसमें मोच आ जाती है, या वो फ्रैक्चर भी हो सकता है यहाँ पर। और इसके अलावा ये फ्रैक्चर बहुत कॉमन है, फ्रैक्चर हो सकता है। इसके अलावा पैर की उंगलियाँ हैं, इसमें फ्रैक्चर हो जाए, चोट लग जाए, कोई इन्फेक्शन हो जाए, फोड़ा फुंसी हो जाए, राइट। तो ऐसी चीज़ें जो है ये सब ये ट्वेल्थ हाउस से या मीन राशि या उनके लॉर्ड बृहस्पति पर जब पाप प्रभाव होगा, वो वीक होंगे, तब इस तरह की प्रॉब्लम होगी। तो ये काल पुरुष की जो बारह राशियाँ और बारह हाउसेज हैं, तो वो बॉडी के जिन जिन पार्ट्स को रिप्रेजेंट करते हैं, उनसे रिलेटेड क्या क्या बीमारियाँ हो सकती हैं, इसके बारे में हमने आपको बताया। ये कितनी इंटरेस्टिंग चीज़ है, देखिए ये ऋषियों ने सब बताया है इसको, तो ये आप इसको चीज़ों को ध्यान से देखें और स्टडी करिए। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। Thank you.